हाई फ्रैन्स व्लकम टुटि में से एक और ईंट्रस्टिंग वीडियो कर स्侧ात उख मैं आश में उसके बात कहलेए कि क्लास 10 में बहतर से बहतर स्कुर करने के लिए हमें क्या क्या रिक्वाइर्मैंट से क्या क्या स्टेडी मटिरियाल चाहिये हमें और जो एक dream होता है सबका कि 95% या उससे ज्यादा score करे class 10 में उसके लिए क्या-क्या चीज़ इंपोर्टेंट है क्योंकि कभी-कभी होता है कि हम contents काफी ज्यादा contents के पीछे भागते हैं और जो basic चीज़ें हमें जानी है basic content हमें पढ़ना है वो नहीं पढ़ पाते हैं इसके व बात करेंगे कि कौन-कौन सी जो basic books हैं जो basic चीज़ें है content है जो class 10 के लिए required है कि आप 95% या उससे जादा का score easily कर पाएं लेकिए अगर मैं बात करूं class 10 में 95% marks करने की तो बहुत बड़ी बात नहीं है अगर आप 95% के लिए जाते हैं तो एक regular studies और तीन से चार गंटे का regular study time table अगर आपका होता है self study तो आप उसको कर सकते हो तो आज मैं आपको books के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन सी books जो है वो class 10 में आपके लिए friends साबित होने वाली है तो सबसे पहले बात करते है maths की क्योंके maths जो है वो सबसे ज़्यादा बच्चों को परिशान करता है class 10 की बात करें तो तो maths में सबसे पहली चीज है मैं एक बार और आपको बता देता हूँ हर वीडियो में बता तो कि NCRT जो है वो गुरु मंत्र है हर subject के लिए even science हो इंग्लिष के तो नहीं चलती है बट जो भी चलती है तो सारी बुक्स जो है जो आपको रेकॉमेंट की जाती NCRT जो है वो गुरु मंत्र है उसको पढ़ना ही पढ़ना है उसके बाद जो रेफरेंस बुक है इस वोडियो में रेफरेंस बुक के बारे मैं आपको तो यह बुक आपके सामने जो है आरे सगरवाल की बुक है इसको भारती बहुन पॉब्रिश करती है थोड़ी पुरानी है मेरे पास थी जब मैं 10 में था तो यह बुक यूज करता था और यह बुक यूज करके बिल्कुल आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो इवन फुल मार बिल्कुल इजीली आप क्लास 10 में इस तरीके का आरे सगरवाल को लगाके NCRT के साथ सौ मार्क्स पूरा स्कोर कर सकते हो 80 मार्क्स एक्जाम होंगे 80 मार्क्स कोर कर सकते हो इस तरीके का पेपर आया है इसले दो सालों की बात करें तो और आरे सगरवाल में वी जो examples हैं उनक इस चांद का नाम सभी जानते हैं इस चांद की publishing काफी अच्छी है अगर class 10 की मैं बात करूं उपर भी मैं बात नहीं करा class 10 तक की बात करूं 9 की अगर बात करूं तो class 9 10 के लिए बहुत अच्छा content वो प्रोवाइट कराते हैं काफी easy languages में books होती हैं self study के लिए काफी अच्छी होती है तो इसमें बात करूं तो मैं books लेकर आया हूं जब मैं class 10 में था तो यह इस तरीके की books थी यह तीनों books हैं यह physics की है chemistry है और bio है bio के बारे में मैं आपको एक बात बता दूँ कि bio की जो book है वो necessary नहीं है आप नहीं भी ले सकते हो ncrt पढ़ कर भी आपका काम bio में चल सकता है और अगर आपको आगे 10 के बाद अगर medical के student आगर आपको bio लेना है तो मैं ज़रूर कहूंगा कि आप यह भी book पढ़ लें यह आपके लिए आगे के लिए helpful लोगी इसके बाद अगर बात करें English और Social Studies की हिंदी की में बात बता दू हिंदी में मैंने कोई भी help book नहीं उसकी और आपको भी recommend करूंगा कि हिंदी में कोई भी help book ना उसकर दें व्याकरन के लिए मैं आपको एक किताब बता दूंगा अगर आप video request करोगे तो मैं आपको डाल दूंगा और अगर आप class 9th के student हो वीडि सागर की किताब है और बहुत जादे class 10 के लिए चलती है और काफी अच्छे इसमें answers आपको देखने को मिलेंगी questions के answers और जो भी exam से related चीज़े पूरी भारी हुई है कि क्या exam pattern रहता और किस तरीकी questions आते हैं तो काफी helpful book रहेगी आपके लिए overall हर चीज़स में दिया हुआ ह इसके बाद बात कर लें social studies की तो फिर मैं एक बार आपको वही बताऊंगा कि आप वही तोगेदरवित की किताब खरीज लूँ मैं कोई sponsorship नहीं लेकर आया हूँ आपको बता रहा हूँ बिल्कुल क्योंकि ये books मैंने खुद यूज की हैं काफी अच्छी किताबे हैं और CRT की किताबे पढ़ें और ये reference book रखें जो आपको questions देखने के लिए useful हो जाए अब बात करते हैं वही हिंदी की तो मैंने आपको पहले भी बता दिया कि हिंदी में कोई reference book नहीं लेनी हाँ अगर आपको व्याकरण पढ़ना है तो आप video में comment कर सकते हो मैं आपको करके जरूर जाएं ओके फ्रेंड्स थैंक्स